क्वेश्चन जो है उसमें क्या कहा गया है, a photograph of a bacteria, एक bacteria है उसकी फोटोग्राफ है, एनलार्ज्ड 50,000 टाइम्स। एनलार्ज्ड मतलब उसको बड़ा किया गया, कितने टाइम्स, 50,000 टाइम्स, तब जाके उसकी लेंथ क्या हुई, 5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये जो 5 सेंटीमीटर दे रखी है ये हमारे पास क्या है, एनलार्ज्ड लेंथ है। ठीक है, what is the actual length of bacteria. सबसे पहले तो क्या पता करनी है, एक्चुअल लेंथ पता करनी है bacteria की। देखो क्या दिया गया है हमारे पास, एनलार्ज्ड लेंथ, एनलार्ज्ड लेंथ कितनी है, 5 सेंटीमीटर। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं, उसके जरिए समझते हैं। देखो एक इमेज है, ये जो लाइन है इसकी एक इमेज है, यह है 2 सेंटीमीटर की। इसको जब 5 टाइम्स कर दिया तो ये कितना हो गया, 10 सेंटीमीटर। तो ओरिजिनल कितना था, ओरिजिनल 2 था ना। ओरिजिनल 2 कैसे मिला, इस 10 को इस 5 से डिवाइड कर दिया, 10 डिवाइड 5 तो क्या मिल गया, 2। ठीक है, यहाँ पे हमको क्या पूछी है, एक्चुअल मतलब ओरिजिनल लेंथ हमें पूछी है, और क्या किया गया है, 50,000 टाइम्स बड़ा किया गया है। 50,000 टाइम्स बड़ा करने के बाद क्या मिला, 5 सेंटीमीटर। क्या मिला, ये 5 सेंटीमीटर। तो हमको यहाँ पे ओरिजिनल लेंथ पता करनी है, एक्चुअल लेंथ। एक्चुअल लेंथ कैसे पता करेंगे, इस 5 को डिवाइड करेंगे इस 50,000 से, 5 डिवाइड 50,000। जैसे यहाँ पे किया था ना, ओरिजिनल 2 था, 5 गुना बड़ा किया तो 10 हुआ। तो ओरिजिनल कैसे, ओरिजिनल कैसे मिल सकता है, ओरिजिनल मिल सकता है कि जो बड़ी लेंथ, बड़ी करके लेंथ मिली है 10, उसको जितना टाइम्स इसको बड़ा किया है 5, उससे डिवाइड कर दो। यहाँ पे बड़ा करके लेंथ कितनी मिली, 5 सेंटीमीटर। कितने टाइम्स किया बड़ा, 50,000 टाइम्स। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, actual, actual length, actual length कितनी हो जाएगी, 5 डिवाइड 50,000। ठीक है, अच्छा जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कट के यहाँ नीचे 10,000 आ जाएगा। ठीक है, 1 अपॉन टेन थाउजेंड। तो ये आंसर क्या आ गया, ten raise to power minus four, क्योंकि जीरो नीचे है ना, 1 2 3 4 नीचे जीरो है, तो ऊपर जाके ये किस में बदल जाएंगी, माइनस फोर में, माइनस में। तो ten raise to power minus four centimetre जो है ये इसका आंसर आ गया। अब सेकंड चीज़ क्या पूछ रखी है कि अगर फोटोग्राफ को क्या किया गया, 20,000 टाइम्स बड़ा किया गया, तब उस केस में लेंथ क्या होगी। तो सबसे पहले तो एक बॉक्स जो हम Direct प्रोपोर्शन के लिए बनाते ही हैं, तो क्या करेंगे, सबसे पहले बॉक्स बनाएंगे। बॉक्स में क्या लिखनी है, यहाँ पे लिखनी है एनलार्ज्ड लेंथ, एनलार्ज्ड enlarged length, ठीक है, नीचे number of times enlarged, number of times enlarged, ठीक है। सबसे पहले लेंथ कितनी है, 5 सेंटीमीटर, ठीक है। कितने टाइम किया एनलार्ज, 50,000 टाइम। दूसरा केस क्या पूछ रखा है, दूसरा केस पूछा है कि लेंथ पता करनी है, क्या पता करनी है, एनलार्ज लेंथ पता करनी है। तो मैं इसको मान के चलता हूँ एक्स, ठीक है, और कितने टाइम्स किया, 20,000 टाइम्स, तो 20,000 ये इधर मेरा आ गया। अब क्या करेंगे, सिंपल दिस, ये, ये अपॉन ये और ये अपॉन ये, इसको इक्वल रखेंगे। 5 upon 50,000 multi equal x upon 20,000, ठीक है, इसको इसके इक्वल रखेंगे। फिर ये क्रॉस मल्टीप्लाई इस तरीके से, तो क्या हो जाएगा, x multiply 50,000 equal 5 multiply 20,000, ठीक है। अब x यहीं और 5 मल्टीप्लाई 20,000, और ये इधर 50,000 मल्टीप्लाई में है तो इधर ये डिवाइड में आ जाएगा 50,000, ठीक है। अब क्या, ये जीरो से ये जीरो कट गई, ठीक, ये जीरो से ये जीरो कट गई, इस जीरो से ये जीरो कट गई, इस जीरो से इस जीरो कट गई, ये 5 बच गया, इस 5 से ये 5 बच कट गया, और क्या बच गया हमारे पास, केवल और केवल ये 2। तो क्या आ जाएगा, x is equals to 2 centimetre, x is equals to 2 centimetre. अब क्या करेंगे, फिर से बॉक्स बनाएंगे दोबारा से, ठीक है, फिर से बॉक्स बना के यहाँ लिख देंगे एनलार्ज लेंथ और नंबर ऑफ टाइम्स एनलार्ज्ड। पहले क्या लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर और 50,000, ठीक है। फिर यहाँ x, x की वैल्यू कितनी आई, 2, तो इधर क्या लिख लेंगे, इधर लिखेंगे 2 और इधर 20,000 टाइम्स, ठीक है। इस तरीके से ये सम यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। तो कीजिए इसे।